देख लीजिए, ये झोल झाल लगा हुआ है, इसमें गंदगी फैली हुई है। चाराओं में हम दिखा दें कि किस तरीके से चारा जो है ये व्यवस्था देखिए सूखा सूखा चारा है, कोई व्यवस्था जो है ये देख लीजिए।
घेरा गया।
कहाँ घेराया है, और टूटा हुआ है, देख लीजिए। बाउंड्री हम दिखा दे कि आर के सिंह के द्वारा फंड दिया गया था और वो देख लीजिए टूटा हुआ है, बाउंड्री जर्जर स्थिति में है और इसी में जो है वो चारा का भंडार।
पूर्वजों की हृदय भी आज ऊपर रो रही होगी कि ये दुर्दशा के लिए उन्होंने गौशाला की परिकल्पना नहीं
पर चाहिए, चारा चाहिए, ये सब चाहिए, सरकार से एक रुपया नहीं मिलता है। ये मत सोचिएगा कि सरकार फंड दे रही है तो ये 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 सब हो गया, खिला रहा है खाना और ये लोग कर रहे हैं।
हिंदुओं के वोट से जीत के चुने हुए हिंदू सरकार के लोग हिंदुत्व जिसके अंदर मर गया है, वैसे लोग इस दुर्दशा के कारण हैं।
जी,
वैसे लोगों को शर्म आना चाहिए।
सिर्फ और सिर्फ राजनीति करने और रोटी सेकने के लिए आ जाते हैं, बाकी ये बोलना चाह रही हैं, सुनने वाला कोई नहीं। और टीना जो है बील बीच बीच में फटा हुआ है, पानी जो है बरसात के दिन में ये कैसे रहती होंगी ये गौ माता ही बता सकती है,
हिंदुओं की भावनाओं जिसके साथ जुड़ी है, जिसको हिंदू अपना माँ मानता है।
जिनका दूध पी के बड़ा होते हैं। कैसे चिलचिलाती गर्मी में दौड़ते हुए, उम्मीद लगाते हुए सारी गौ माताएं जो है वो आ रही है हमारी तरफ। और ये रोंगटे खड़े करने वाली तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। उन निकम्मों को भी दिखा दीजिएगा, जरूर शेयर कर दीजिएगा जो नहीं देख पा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ कह रहे हैं कि गौ हमारी माता है और उसके बाद हमको कुछ नहीं आता है, वो हाल हो गया। बोलना चाह रही हैं अपने सरकारों से, अपने नेताओं से, अपने लोगों से, अपने अपील कर रही हैं कि सुन लो हमारी ये स्थिति, नरकीय स्थिति जो है। पूरे भारत और बिहार में गौ पे राजनीति खूब होती है। गौ माता जिसे हिंदू धर्म में माँ का दर्जा मिला है और माँ मानते हैं, गौ माता जिसकी सेवा करना पुण्य का काम होता है, आज उसी गौ माता के गौशाला में है हम लोग। बाकी नमस्कार, आप देख रहे हैं Asha Ek Bharat, मैं रैना सिंह। तस्वीर दिल दहला देगी, पूरी तस्वीर देखिएगा किस तरीके से पूरे भारत में कहा जाता है कि गौ माता को हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। कई लोग करते भी हैं, लेकिन सच्चाई क्या है गौशालाओं की, गौशालाओं में किस तरीके से व्यवस्थाएं की गई है, आखिर फंड आते हैं तो फंड जाते कहाँ हैं, ये बहुत बड़ा सवाल है। सारी पोल खोल करेंगे, आप बने रहिए। देखिए तस्वीर, यहाँ पे बोर्ड बड़ा बड़ा लगा हुआ है, राजकुमार सिंह लिखा हुआ है, आर के सिंह यहाँ के लोकल सांसद हैं। अभी हम लोग आरा के गौशाला में हैं और यहाँ पे लिखा हुआ है कि दस लाख, आ, दस लाख समथिंग उन्होंने पैसा दिया है और किस लिए दिया है ये भी पढ़ लीजिए। हम आपको दिखा दें कि गौशाला में रोड तथा मुख्य प्रांगण का निर्माण कार्य, के लिए इन्होंने दिया है। रोड आप दिखा सकते हैं पीछे कि रोड कितना बना और क्या बना और किस तरीके से बना। ये रोड आप देख लीजिए कि कितना सुंदरमय रोड है। अब सामने हम आपको दिखा दें कि यहाँ पे प्रांगण की जो है, जो निर्माण के लिए क्या निर्माण हुआ है वो आप भी देख लीजिए अंदर का स्थिति और रोड का निर्माण। और दूसरी तरफ आप देख लीजिए यहाँ पे आरईसी के द्वारा, यानी कि आर के सिंह ही खुद ये करवाए हैं यहाँ पे गौशाला में पिलर का निर्माण हेतु शिलान्यास। अब पिलर किस तरीके से है, पिलर का किस तरीके से निर्माण हुआ वो भी हम दिखाएंगे और कितना अच्छा काम हुआ है वो सारी चीज़ें हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि फंड आते हैं जरूर लेकिन लगते कहाँ है ये बड़ा सवाल है। ये देख लीजिए स्थिति, गौ माता को माँ का दर्जा मिला है और ये देख लीजिए शेड और ये देख लीजिए गंदगी, हम आपको दिखा दे, ये देखिए। और टीना जो है बील बीच बीच में फटा हुआ है, पानी जो है बरसात के दिन में ये कैसे रहती होंगी ये गौ माता ही बता सकती हैं। क्या स्थिति बनी हुई है, किस दुर्दशा में ये है, ये हम आपको हकीकत दिखा रहे हैं। ये देख लीजिए टूटा हुआ है और ये देख लीजिए किस तरीके से यहाँ पे लोग जो हैं और गौ माता जो है ये हमें भी कुछ बोलना चाह रही है। क्या बोलिएगा गौ माता, जो स्थिति है बेकार हो गया ना, हाँ, खाली राजनीति रोटी सेकता है लोग, बाकी आपको ऐसा ही छोड़ देगा लोग। ये स्थिति है, ये बोलने के लायक नहीं है, नहीं तो ये जरूर बोलती। और ये पीड़ा जो है वो पीड़ा जब माइक देखी गौ माता तो हमारे पास आ गई और हमसे बोलना चाह रही है, ये कुछ बोलना चाह रही है, इन नेताओं से बोलना चाह रही है जो नेता जो है नींद में गर्क में सो चुके हैं और राजनीति करने आ जाते हैं। क्या गौ माता सही बोल रहे हैं ना? सिर्फ और सिर्फ राजनीति करने और रोटी सेकने के लिए आ जाते हैं, बाकी ये बोलना चाह रही हैं, सुनने वाला कोई नहीं है। चलिए इनसे भी बात करते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम विशाल है।
क्या स्थिति है यहाँ का, स्थिति देख रहे हैं आप?
स्थिति जहाँ मानवता का ह्रास हो जाता है, जहाँ मानवता मर जाता है, वही स्थितियाँ देखने को मिलती है। पूरे सर, पूरी ये जो राज्य व्यवस्था है, जो सरकार है, ये मानवता जहाँ मर गई है वो देख सकते हैं। गाय माता भी संवेदित होके
वो खुद आके बोलना चाह रहे हैं।
संवेदित होकर आपके प्रति, हमारे प्रति कुछ कहना चाहती है। उस बेजुबान का सुनने वाला कौन है जिसके प्रति सारे हिंदुओं की भावनाएं जुड़ी है। ये
गौ माता होती है, गौ माता का दर्जा दिया गया, लेकिन माँ को इस तरीके से रखा जाता है क्या? ये हालत है।
वही मैं बताना चाहता हूँ। वर्तमान जो सरकार है, नीतीश कुमार जो तुष्टिकरण के ऊपर उतर गए, जो तुष्टिकरण की राजनीति करके ये संवेदनाएं मर गई है, उस तरीके से सरकार को शर्म आना चाहिए। मानवता का मतलब एक तरीके से मानवता का हरास है यहाँ। देखिए जीव कितने कष्ट में है, ये सेठ देख लीजिए। इस गर्मी में गाय रहती है, एक तरफ कब्रिस्तान के लिए पूरे फंड अलॉट किए जाते हैं। और ये गाय देखिए, गाय कितने कष्टों में है, जिसको पूरे हिंदुओं की भावनाओं जिसके साथ जुड़ी है, जिसको Hindu अपना माँ मानता है,
जिनका दूध पी के बड़ा होते हैं, के स्तन का दूध पी के हम लोग ताकत हमारे अंदर आती है।
और उन्हीं उन्हीं हिंदुओं के वोट से जीत के चुने हुए Hindu सरकार के लोग, हिंदुत्व जिसके अंदर मर गया है, वैसे लोग इस दुर्दशा के कारण हैं।
जी।
वैसे लोगों को शर्म आना चाहिए। ये देखिए गायों की स्थिति। हम तो कहते हैं कि जो सामाजिक रूप से जितनी व्यवस्थाएं हैं, जो लोग अपने से प्रयास करते हैं, वो एक निमित्त मात्र है। सरकार की जिम्मेदारी है। अब कब्रिस्तान घेरवाते हो तो गौशाला कौन घेरवाएगा? ऊपर से सरकार, इसी सरकार के नाक तले इस गौशाला के ज़मीन को कब्जा कर लिया जाता है। इस गौशाला में गायों को रहने के लिए जगह नहीं है, गायों का जो चारा है कोई पूछने वाला नहीं।
कोई पूछने वाला नहीं है। दो दो मंत्री हैं भारत सरकार में, मोदी जी हैं, नीतीश कुमार बिहार सरकार में है, ये लोग क्या कर रहे हैं?
राज्य सरकार की व्यवस्था है वो शर्म मात्र है, ये हमें भी शर्म आता है। हम तो एक नागरिक के नाते हम आग्रह करते हैं वैसे सोए हुए असंवेदित, संवेदित नहीं असंवेदित जन नेताओं से कि आइए ये गाँव गाय माता का तड़पते आवाज़ को सुनिए। आपका यदि हृदय ना पान पसीजे, आपके हृदय में यदि संवेदनाएं ना उत्पन्न हो तो मान लीजिए आप मनुष्य नहीं, आप इस इन पशुओं से भी गंदे हैं, इन पशुओं से भी धिक्कार हैं आप, जो आपके अंदर ये भावनाएं नहीं जग रही है। ये बिना बोलते हुए जीव जिसको हर हर
देख रही हैं, देखिए किस तरीके से हम लोगों को देख रही हैं, सभी उल्टे मुंह करके घूम के देख लीजिए, ये लोग कुछ कहना चाहती हैं, ये सारी इस तरफ मुंह करके देख रही हैं हम लोगों को। इन लोगों की आशा है, उम्मीद है कि हम लोग आए हैं तो कुछ ना कुछ इनका जन्मदार होगा, कुछ ना कुछ इनका होगा, लेकिन ये पशु बेजुबान है, ये सिर्फ और सिर्फ देख सकती हैं। और वो नालायक जो कि सिर्फ सिर्फ कहते हैं कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसे कर देंगे, वैसे कर देंगे जीतने के बाद, लेकिन होता क्या है वो हम दिखा रहे हैं आप।
आप लोग आपके माध्यम से मैं पूरे आरा के Hindu जनमानस से एक अपील भी करना चाहता हूँ,
पूरे देश की हम Hindu मानस से करना चाहेंगे, बिल्कुल Hindu नहीं इंसान से करेंगे, जो भी करना चाहे करे ना भाई, कोई कोई Hindu Muslim सिख ईसाई सब करिए आप।
Hindu जनमानस से अपील भी करना चाहते हैं, आइए हम जिसको माँ मानते हैं, जिसके प्रति हमारी आस्था जुड़ी है, इस निकम्मी सरकार की आश्रय को छोड़ देते हैं, इस निकम्मी सरकार को वोट लेकर केवल कुर्सी पे बैठने के लिए छोड़ देते हैं।
बिल्कुल।
हम अपनी संवेदनाओं को जगाएं, इन गाय माताओं के प्रति आपकी कुछ संवेदना है तो आगे आइए, इस गांगी गौशाला में कुछ ना कुछ मदद जरूर कीजिए, क्योंकि ये भावनाओं से जुड़ी हुआ सब, ये जहाँ
देखिए ये भी पीड़ा अपना बता दिए, इनको भी उम्मीद नहीं है सरकार से, इनको भी उम्मीद नहीं है नेताओं से, सिर्फ और सिर्फ वोट लेने आता है।
कोई केवल वोट, वोट को वोट के बाद ये तुष्टिकरण की सरकार है। नीतीश कुमार जो सत्ता में बैठे हैं वो तुष्टिकरण में केवल बर्बाद है। ये देखिए गाय का, गाय छोड़िए ना, गाय के लिए जो पूर्वजों ने ये संपत्ति जो संजोया था, जो ये सोच के नहीं संजोया था, उन पूर्वजों की हृदय भी आज ऊपर रो रही होगी कि ये दुर्दशा के लिए उन्होंने गौशाला की परिकल्पना नहीं की थी।
बिल्कुल, चलिए हम और आगे बात करेंगे और बहुत बहुत धन्यवाद आपने समय दिया। चलिए देखिए हम दिखाते हैं तस्वीर, ये है स्थिति, ये है।
ये देख लीजिए, ये झोल झाल लगा हुआ है, इसमें गंदगी फैली हुई है। चाराओं में हम दिखा दें कि किस तरीके से चारा जो है ये व्यवस्था है। देखिए सूखा सूखा चारा है, कोई व्यवस्था जो है ये देख लीजिए, ये है चारा, ना इसमें आ, कुछ ये है ना कुछ डाला हुआ जो डाला जाता है करी और चोकर, वो सारी कुछ कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ भूसा इसमें पड़ा हुआ है। और शरीर का स्थिति देख लीजिए इन लोगों का, ये स्थिति है यहाँ पे इस गौशाले की। हकीकत जो है वो हम दिखा रहे हैं आपको। तस्वीर रोंगटे खड़े कर देगी क्योंकि ये सच्चाई है, पचती नहीं है, पचती नहीं है। और ये देख लीजिए टूटा हुआ है, शेड टूटा हुआ है, ये ये सारी स्थिति है। ये यहाँ पे पालन पोषण करते हैं, आप ही पालन पोषण करते हैं यहाँ पे। क्या नाम है आपका?
सुरेंद्र दुबे।
दुबे जी, क्या स्थिति बना बन गया है ये?
क्या के एक सौ सत्ताईस साल पुराना है ये।
एक सौ सत्ताईस साल पुराना है,
जी अठारह सौ छियानवे का स्थापित किया हुआ है।
फिर भी ये स्थिति,
हाँ तो पहले ज़माना का जो बना हुआ है वही बना हुआ है, नया से तो नहीं बना हुआ है।
कोई मदद नहीं कर रहा है, कोई पूछने वाला नहीं है।
किया है कुछ
खाली Hindu के नाम पे वोट लेके
वो आर के सिंह का कुछ मदद हुआ कि ज़मीन उमीन घेरा गया।
कहाँ घेराया है, हो टूटा हुआ है, देख लीजिए। बाउंड्री हम दिखा दे कि आर के सिंह के द्वारा फंड दिया गया था और वो देख लीजिए टूटा हुआ है, बाउंड्री टूट गया है।
पहले का है, लेकिन इसके बाद पहले वाला दीवार गिराया हुआ है,
ये भी तो बनना चाहिए जी, बाहले वाला घेरा गया ही नहीं बनेगा।
तो ये भी बाढ़ में गिर गया है, ये बाढ़ में गिर गया है, इसके बाद वाला बाउंड्री है।
अच्छा, और हम पूछ रहे हैं आपसे, सुनिए ना, सुनिए ना, साला में कितना गाय बाड़ी सब कितना है?
अभी अस्सी गो बस,
अस्सी गो गाय है।
अस्सी गो।
इससे ज़्यादा स्ट्रेंथ आप लोग चाहते हैं कि और गाय आए?
तो खर्चा जो है क्षमता भर रखा जाएगा।
यह नहीं संभल पा रहा था और का संभलेगा?
हाँ, तब चंदा से चलता है तब इतना कम है।
सरकार पैसा नहीं देती है,
सरकार कहाँ देती है खाने पीने की सरकार थोड़ी देती है ना ना कुछ भी नहीं देती है।
कुछ भी नहीं देती, कुछ भी नहीं देती है। ये अस्सी गाय कहाँ से आती है सब? ये सब गाय बांझ हो गई या कोई
अब जैसे चारों बाट मरा गइल, बाझ हो गइल, बूढ़ हो गइल, एमे
माने जो रोड पे घूमते रहती है उन लोगों को आप लोग पालन पोषण करते हैं, उन लोगों को आप लोग रखते हैं।
देवे खातिर तो बहुत पाँच सौ आदमी आवत रहे, लेकिन क्षमते भर रखल जाई।
गाय देवे खातिर
आदमी चाही खियावे पियावे के, चारा चाही, चोकर चाही, सब चाही नु।
चोकर चाहिए, चारा चाहिए, ये सब चाहिए। सरकार से एक रुपया नहीं मिलता है। ये मत सोचिएगा कि सरकार फंड दे रही है तो ये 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 सब हो गया, खिला रहा है खाना और ये लोग कर रहा है लोग।
चोकर एमे चोकर ओकर रखा हुआ है।
नहीं ना, क्या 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 ये खाना कहाँ रखा था, भूसा कहाँ है? चोकर चलिए दिखाते हैं हम आपको चोकर का स्थिति दिखाते हैं, भूसा का, क्योंकि ए, भूसा जो है वो बड़ा सुने हैं कि पानी आता है भींग जाता है, खराब हो जाता है, सड़ जाता है, अब अन्न सड़ जाता है।
आइए सेठ जो है सौ वर्ष पुराना है तो सेठ तो झांझर हो ही गया है। इन तो सब झांझर हो ही गया है, दीमक खा गया है लकड़ी कंडी। तब इसमें चारा है, उसमें चारा है, देखिए।
देख लीजिए, ऊपर दिखा दीजिए अंदर घुस के और सारा चीज़ दिखा दीजिए कि ये स्थिति है। ये देख लीजिए, ये स्थिति में गौशाला में जो है वो खाना रख रखा जाता है गाय का। गाय का चारा इस स्थिति में रखा जाता है कि आप भी ये देख लीजिए, ये देखिए, ये देख लीजिए, सब दीमक खा जाता है सब। ये देख लीजिए टूटा हुआ, भिस भिस करेगा टूट के गिर जाएगा। ये स्थिति है। इसी कब से बना हुआ है ये? कब कब से बना हुआ है ये?
अठारह सौ छियानवे के।
उसके बाद नहीं बना, यही सब वैसे ही है।
उसके बाद कहाँ से बना, जैसे है वैसे ही है।
अरे भैया, उसके बाद सरकार आई कि नहीं आई समझ ही में नहीं आ रहा है कि अठारह सौ छियानवे के बाद कोई सरकार ने जन्म लिया या नहीं लिया, ये बड़ा सवाल है भैया, क्योंकि अठारह सौ छियानवे के बाद कुछ हुआ ही नहीं है। ये कह रहे हैं गौशाला, गाय गाय माता पे खूब राजनीति होती है, खूब कहते हैं कि गाँव के लिए हम ये कर देंगे वो कर देंगे। गाँव गौ रक्षकों को उससे भी अपील है कि आइए देखिए इस स्थिति को, भयावह स्थिति को देख लीजिए, कैसे कैसे टीना फटा हुआ है, पूरा का पूरा टीना जर्जर स्थिति में है और इसी में जो है वो चारा का भंडार जो है वो रखा गया है। देख लीजिए, चारा का भंडार इसी में रखा गया है। और बरसात में अगर बरसात आती है तो क्या स्थिति होगी इसकी, ये आप जरूर अनुमान लगा सकते हैं। ये है स्थिति आरा के। सुनिए सुनिए सुनिए, ये तो पूरा भींग जाता होगा।
हाँ तो ये सब आनी उनी आवाला तो उधिया के बिगा जाइए तो फिर टीना।
हाँ, आप पनिया जब आवत हुई तो भींगियो तो जाते हो अंदर के,
हाँ तो चुई तो भीजी ना, भीजबे करला, बर्बाद तो होबे करी तो।
भींग जाला, बर्बाद होबे करला।
हाँ तो
एक चमकी तक इसके अंदर में अगर चाहते तो चमकी भी लग सकता था, या इसका जो है तो, कितना खर्चा आएगा, मामूली सा खर्चा है। और गौ माता का अन्न ऐसे भी बर्बाद नहीं किया जाता है, और माता का गौ, माता का अन्न जो है वो बर्बाद हो रहा है। ये दुर्दशा जो है बहुत ही भयावह है। रियलिटी हम जो है वो हम आपको दिखा रहे हैं। गाय का देखिए खुले में भी रहती है, जगह नहीं है क्या? अच्छा, तो धूप में जो है देख लीजिए, गर्मी का दिन है और उसके बाद स्थिति जो है वो ये है। देख लीजिए, हम दिखा दें आपको, ये देखिए बेचारी पर प्राकृतिक जो then है पेड़, उसकी छांव में है गौ माता, इतनी सारी गौ माता। प्राकृतिक जो है then, जो हमें प्राकृतिक रूप से मिली है, उसी का then है। बाकी जो हम लोग वोट दे के then दे, देखिए कैसे दौड़ते हुए आ रही हैं।
कैसे चिलचिलाती गर्मी में दौड़ते हुए, उम्मीद लगाते हुए सारी गौ माताएं जो है वो आ रही है हमारी तरफ। और ये रोंगटे खड़े करने वाली तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। उन निकम्मों को भी दिखा दीजिएगा, जरूर शेयर कर दीजिएगा जो नहीं देख पा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ कह रहे हैं कि गौ हमारी माता है और उसके बाद हमको कुछ नहीं आता है, वो हाल हो गया है। इन बेचारी गौ का रखवाला कौन होगा? देख लीजिए, भूखे प्यासे जो हैं ये तड़पते हुए हमारे पास आ गई, लेकिन उम्मीद है इनको ज़रूर पानी पिलाइए अभी, और ज़रूर जो भी खाना पीना है वो दीजिए। देखिए किस तरीके से ये लोग एकदम बोलना चाह रही हैं, ये लोग बोलना चाह रही हैं अपने सरकारों से, अपने नेताओं से, अपने लोगों से, अपने अपील कर रही हैं कि सुन लो हमारी ये स्थिति, नरकीय स्थिति जो है ये सुन लो नेताओं, सुन लो केंद्र की सरकार, मोदी सरकार जरूर सुनो, नीतीश कुमार जी जरूर सुनो, इनकी परेशानियां सुनो और कुछ ना कुछ इनके लिए भी करो। सिर्फ वोट बैंक जो है वो मत चमकाओ, सिर्फ वोट बैंक से राजनीति नहीं होती है। ये देख लीजिए, ये वोट बैंक की राजनीति जो है वो सिर्फ नहीं होती है, इन लोगों की सेवा करना भी एक राजनीति का धर्म होता है। चाहे कोई भी जानवर हो, सेवा जरूर करिए। इस स्थिति में ये लोग हैं, गौ को माताओं का दर्जा दिया गया है, उसके बावजूद भी ये निंदनीय है, पीड़ादायक है। और पीड़ादायक का मतलब होता है कि हम लोगों को भी रूह कपा दे रही है। बाकी खबर में इतना ही, ज़रूर बताइएगा। ये लोग भी अपील कर रही हैं उन निकम्मी नेताओं से, उन निकम्मे नेताओं से, उन निकम्मी जो सरकार जो नहीं कर रही है, ध्यान नहीं दे रही है, उन लोगों से भी अपील कर रही हैं, सुधार कीजिए, सुन लीजिए गुहार, और नहीं सुनना है ना तो मत मांगिए वोट और मत करिए राजनीति गौ पे। जय हिंद, जय बिहार। मैं रैना सिंह, आरा भोजपुर बिहार, पीयूष सिंह के साथ। बाकी ये खबर आप फेसबुक पे हमारे देख रहे हैं तो फेसबुक चैनल को लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिएगा। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा। और हमारा चैनल जो है अब Instagram और Twitter पे भी आ गया है, जरूर वहां जाके फॉलो कर लीजिएगा। खबर को ढेर सारा शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये हमारी आपकी बात नहीं है, ये पूरे देश की बात है। जो राजनीति चलती है, जिस तरीके से वोट मांगा जाता है, जिस तरीके से गौ माता जो है हमारी माता और आपकी माता है, उनका भी ख्याल रखना हम सभी का कर्तव्य है। जय हिंद, जय बिहार। आपका अपना Asha Ek Bharat को सब्सक्राइब करिए भैया, और साथ ही साथ बेल बटन दबाना ना भूले, क्योंकि बेल बटन दबाइएगा तभी तो खबर फटाफट पाइएगा।